फिल्टर कॉफी का क्या मतलब होता है या आज की वीडियो में सीठ लेते हैं फिल्टर कॉफी का मतलब होता है कि जो सबसे पॉपिलर तरीका है कोफी बनाने का यानि कि कोफी पाउडर को जब आप कप में डाल देते हैं और उपर से पानी डाल देते हैं तो उसको filter coffee कहा जाता है, उपर से आप गरम पानी डालते हैं, तो उस तरीके को filter coffee कहा जाता है, इसमें कई बार आप एक filter paper का भी इस्तेमाल करते हैं, यानि कि जो एक filter paper होता है, जिसकी वज़े से जो coffee का flavor जो है वो धीरे धीरे पानी में आता है, तो इसको filter coffee कहा जाता है, ले को filter coffee कहा जाता है यानि कि filter coffee refers to a method of brewing coffee where hot water is poured over ground coffee beans typically contained in a filter allowing the water to slowly drip through and extract the flavor from the coffee grounds जैसे मैं आपको पहले बताए कि उस तरीके से जब एक filter paper के अंदर जो है coffee रहती है और उस पर जब हम पानी डालती है तो धीरी धीरे पानी में जो है वो flavor घुल जाता है coffee का तो उसको filter coffee कहते हैं लेकिन आम तोर पर जो coffee बनाए जाती है उसको भी जिसमें coffee beans में सीधा उपर से पानी डाल कर उसको जो है mix करके coffee बनाए जाती है उसको भी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतो बकवास के सीधा उस word का मतलब समझ पाएंगे तो ऐसी ही वीडियो को देखते रहने के लिए चैनल को subscribe करें और bell icon को press करें झाल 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 झाल